सौम्या और मंगल को मेहंदी लगाने वाली करेगी बड़े सच का खुलासा, आदित्य ने छुपाया चेहरा। कलर्स टीवी के शो मंगल लक्ष्मी के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि करवा चौथ की मेहंदी सौम्या के हाथों पे लगा देती है मेहंदी लगाने वाली, जहां पर जब आदित्य आकर सौम्या के घर पहुंचता है तो यहां पर मेहंदी वाली के सामने ये सच आता है कि सौम्या और आदित्य की शादी होने वाली है, जिसके चलते सौम्या को दुल्हन की मेहंदी लगवानी है और अपने दुल्हे यानी कि आदित्य का नाम लिखना है। वहीं दूसरी तरफ उसी मेहंदी वाली ने मंगल से भी ऑर्डर लिया हुआ है, जिसके चलते उसे मंगल के पास पहुंचने में देर हो जाती है, लेकिन वो आकर मंगल के हाथों में करवा चौथ के लिए मेहंदी लगाने लग जाती है, जहां पर जब मंगल उसे अपने हाथों में आदित्य का नाम लिखने के लिए कहती है ताकि वो अपने पति के लिए करवा चौथ की पूजा कर सके, तो यहाँ पर भी आदित्य का नाम सुनकर मेहंदी वाली हैरान हो जाती है और मंगल को ये बताती है कि आज उसने यहाँ आने से पहले एक लड़की के नाम पर दुल्हन की मेहंदी की थी, जहाँ पर दूल्हे का नाम भी आदित्य ही था। और यहाँ पर मंगल उससे ये सवाल करने वाली है कि आखिरकार उस लड़की का नाम क्या है जिसने अपने हाथों पर आदित्य का नाम लिखवाया है। वहीं दूसरी तरफ उसी मेहंदी वाली को अपने घर में मौजूद देख आदित्य छुपा रहा है उससे चेहरा। वेल, क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।